जय हिंद दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये जो भर्ती है दोस्तों, इसमें soldier general duty, soldier clerk, soldier nursing assistant, soldier technical और सोल्जर ट्रेड्समैन आठवीं और दसवीं पास सभी पदों के लिए दोस्तों वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो ये बहुत बड़ी भर्ती होने वाली है दोस्तों। मेरे ख्याल से दोस्तों इस साल में ये पहली भर्ती है जिसमें एक साथ इतने सारे पदों पर भर्ती होने वाली है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है, वीडियो में आपके लिए पूरी जानकारी देने वाले हैं इस भर्ती से रिलेटेड। तो अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, और अगर आपने हमारे YouTube Channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर करना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों आपके लिए इसकी जो क्राइटेरिया है उसको हम बता देते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे soldier general duty all arms, इसके लिए आपकी जो एज लिमिट होगी साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक होगी, और आपकी जो cut off date of birth होगी वो एक अक्टूबर नाइनटीन नाइन्टी नाइन से एक अप्रैल 2003 तक होगी। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात बता दें कि ये जो भर्ती है दोस्तों इसमें हाइट बहुत ही कम ली जा रही है। यहाँ पर हाइट आप देख सकते हैं दोस्तों, official वेबसाइट पर मैं आपके लिए दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो हाइट ली जा रही है आपकी वो है ओनली 166 सेंटीमीटर। तो 166 सेंटीमीटर आपको जीडी के लिए हाइट चाहिए, तो बहुत ही कम हाइट है दोस्तों ये। उसके बाद में आपका वेट होगा यहाँ पे 50 केजी और आपका चेस्ट होगा 77 सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद में आपका दोस्तों 5 सेंटीमीटर जो एक्सपेंशन करना होता है वो भी आपको करना होगा। उसके बाद में यहाँ पे आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो है आपकी मैट्रिक, यानी कि टेंथ पास। तो टेंथ में आपके दोस्तों जो परसेंटेज है वो 45% होनी चाहिए, और आपके जो मार्क्स हैं वो 33% से मार्क्स किसी भी सब्जेक्ट में कम नहीं होने चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट आती है यहाँ पे दोस्तों सोल्जर टेक्निकल। तो सोल्जर टेक्निकल की आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक है, और आपकी डेट ऑफ बर्थ की कट ऑफ है दोस्तों एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों हाइट आपकी टेक्निकल के लिए जीडी से एक सेंटीमीटर और कम कर दी गई है। आप देख रहे हैं जीडी के लिए 166 सेंटीमीटर यानी कि एक सौ छियासठ सेंटीमीटर, और यहाँ पर सोल्जर टेक्निकल के लिए जो आपकी हाइट होगी वो है आपकी 165 सेंटीमीटर। वेट आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 प्लस 5 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। इस भर्ती में शामिल होने के लिए दोस्तों आपके पास में टेन प्लस टू की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि आप ten plus two intermediate pass होना चाहिए in physics, chemistry and math और इंग्लिश। ठीक है, आपके पास में सोल्जर टेक्निकल की भर्ती देखने के लिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और इंटर में आपके पास में जो सब्जेक्ट हैं ट्वेल्थ में वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश होनी चाहिए, ठीक है। और आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है दोस्तों वो फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में बात कर लेते हैं दोस्तों सोल्जर टेक्निकल एविएशन और एमनिशन एग्जामिनर, ठीक है। तो एविएशन और एमनिशन एग्जामिनर की जो सोल्जर टेक्निकल भर्ती निकली हुई है, इसकी बाकी क्राइटेरिया जो है दोस्तों height, weight, date of birth, chest सब कुछ सेम है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश, यहाँ पर आपके जो एजुकेशन क्यूआर है वो भी दोस्तों सेम है, ठीक है। लेकिन बस इसमें अंतर इतना होता है कि ये जो टेक्निकल है ये किसी भी कोर में, ट्रेड में जा सकते हैं और ये जो सोल्जर टेक्निकल हैं ये एविएशन में है दोस्तों, मतलब जो आर्मी की एक एविएशन डिपार्टमेंट होता है उसमें ये जाएंगे और एमनिशन एग्जामिनर मतलब आर्मी ऑर्डिनेंस कोर में ये जाएंगे, ठीक है। तो गोला बारूद डिपो में है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास, ठीक है। तो सोल्जर ट्रेड्समैन टेंथ पास की अगर आप भर्ती देखेंगे तो आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह साल से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी one sixty six centimetre, weight आपका फिफ्टी के जी और चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। क्लास टेंथ आपको सिंपल पास होना अनिवार्य होगा, ठीक है। उसके बाद में सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास, इसके लिए भी आपकी जो एजुकेशन क्यूआर है बस उसमें चेंजेस होता है दोस्तों, बाकी आपका जो क्यूआर है ये height, weight, chest, date of birth सब कुछ सेम है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास की भर्ती देखना चाहते हैं तो आपको क्लास एट सिंपल पास होना चाहिए और आपके आठवीं क्लास में किसी भी सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट आता है दोस्तों soldier clerks, soldier store keeper, technical inventory management all arms, ठीक है। तो सोल्जर क्लर्क टेक्निकल की और स्टोर कीपर की ये जो भर्ती है इसके लिए आपकी जो दोस्तों हाइट है उसमें केवल चेंजेस हैं, बाकी आपकी सब कुछ सेम है। डेट ऑफ बर्थ आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए और डेट ऑफ बर्थ की जो कट ऑफ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में है। लेकिन यहाँ पर हाइट में दोस्तों बहुत बड़ा अंतर है। हाइट जो है आपकी यहाँ पर ली जा रही है दोस्तों 162 सेंटीमीटर, तो अगर आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट है तो भी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपका कुछ जो आपका एजुकेशन क्यूआर है इसमें दोस्तों चेंजेस आते हैं। यहाँ पर टेन प्लस टू आपका किसी भी स्ट्रीम में पास होना चाहिए, आर्ट, कॉमर्स, साइंस में, और सिक्सटी परसेंट आपके पास में टोटल ओवरऑल परसेंटेज होने चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए।
उसके बाद में दोस्तों securing 50% marks in English and math oblique account books keeping in class twelfth is mandatory. उसके बाद दोस्तों आपको क्या है यहाँ पे ट्वेल्थ में अकाउंट या फिर मैथ आपके पास में होना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद में आती है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट। तो नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती के लिए आपकी जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर है, बाकी क्यू आर दोस्तों सेम है आपका, आप देख सकते हैं। ये Notification भी मैं आपको अपने Telegram channel ShivaOnlineClasses पे डाल दूंगा, आप वहां से जाकर इस Notification को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपके यहाँ पर हाइट वन वन सिक्सटी फाइव ली जा रही है और आपकी जो एजुकेशन क्यू आर है यानी कि एजुकेशन क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट जिसको बोलते हैं वो है दोस्तों इंटरमीडिएट। और इंटर में आपके पास में दोस्तों physics, chemistry, biology and English जैसे सब्जेक्ट, ये चार सब्जेक्ट होना जरूरी है। ओवरऑल परसेंटेज आपकी 50% से कम नहीं होनी चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 40% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये थी कौन-कौन सी ट्रेड में भर्ती निकली हुई है वो मैं आपके लिए बता चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है। अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस भर्ती के कि ये भर्ती कब से शुरू है और इस भर्ती में आपके लिए कहाँ पर अप्लाई करना होगा, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके कब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो दोस्तों इस भर्ती की जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं दोस्तों वो मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन दोस्तों आपके ओपन होंगे 21 अक्टूबर 2020, मतलब कल से ये स्टार्ट हो चुके हैं। और 21 अक्टूबर 2020 से दोस्तों 4 दिसंबर 2020 तक आपके जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशंस आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस कर सकते हैं। तो एक बार डेट मैं आपको फिर से बता देता हूँ, 21 अक्टूबर 2020 से 4 दिसंबर 2020 तक आप इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपकी जो भर्ती होगी वो 1 दिसंबर 2020 से 31 मार्च 2020 के बीच में कभी भी हो सकती है। इसकी बिल्कुल एग्जैक्ट डेट नहीं बताई गई है, लेकिन ये जो दोस्तों भर्ती है वो 1 दिसंबर 2020 से 31 मार्च 2020 के बीच में हो सकती है, ठीक है। कहाँ पर होगी दोस्तों? At Colachel stadium, Pangode military station, Trivandrum, ठीक है। तो ये त्रिवेंद्रम, त्रिवेंद्रम में भर्ती है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस त्रिवेंद्रम, ठीक है। तो ये त्रिवेंद्रम आपको पता है ये तिरुवनंतपुरम केरल में है और इसमें दोस्तों केरल की 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि इस भर्ती में शामिल हो सकती हैं। कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको मैं आपके पास में लिंक भी दे दूंगा, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। सबसे पहले तो तिरुवनंतपुरम है, उसके बाद में कोल्लम है, ठीक। और ये दोस्तों काफ़ी सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यहाँ पर जो नाम दिया गया है इनका आप इनको देख सकते हैं, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों वीडियो को फिनिश करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं और आपको ये लगता है कि हाँ यार ये बंदा एक ऐसा है जो हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट से मतलब एक हमें सही जानकारी दे रहा है, कभी भी फेक वीडियो नहीं बनाता है, तो यार मेरा थोड़ा सपोर्ट करें, अपने दोस्तों से भी बोलें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों आप देख रहे हैं मेरी वीडियोस पे व्यूज़ बहुत ही कम आते हैं, क्योंकि मैं केवल ओरिजिनल वीडियोज़ ही बनाता हूं, मैं केवल कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाता हूं। जो फेक वीडियो बनाते हैं आप उनके देख रहे हैं, उनके सब्सक्राइबर्स भी बहुत ज़्यादा हैं और उनकी वीडियोज़ पे व्यूज़ भी बहुत आती हैं। तो ऐसा क्यों दोस्तों, जो आपके लिए सही जानकारी दे रहा है उसके व्यूज़ कम और जो आपको गलत जानकारी फेक डिटेल्स।